तो देखो अब हम बात करते हैं कि Physical Address क्या होता है, Logical Address क्या होता है। जो एड्रेस जो सीपीयू जनरेट करता है ना, उसको क्या बोलते हैं, Logical Address या फिर वर्चुअल एड्रेस बोला जाता है। और जो मेमोरी का जो एड्रेस होता है ना, उसको बोला जाता है, और जो मेमोरी का जो एड्रेस होता है ना, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं फिजिकल और रियल एड्रेस। तो जो यूजर होता है ना, वो कभी भी इस फिजिकल या फिर इस रियल एड्रेस को नहीं देख पाता। वो सिर्फ किस, जो यूजर का जो प्रोग्राम है वो किसके साथ में डील करता है, इस Logical Address स्पेस के साथ में डील करता है। तो क्या होगा, जो Physical Address होगा वो कौन कंप्यूट करता है, एम एम यू कंप्यूट करता है। एम एम यू का मतलब है मेमोरी मैनेजमेंट यूनिट, ठीक है। और जो रन टाइम मैपिंग होती है ना वर्चुअल एड्रेस की इस Physical Address में, वो कौन करेगा, वो भी एमएमयू करता है। और एमएमयू क्या होता है, एक हार्डवेयर डिवाइस होता है, ठीक है। और ये जो Physical Address होता है ना, वो क्या होता है, हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो देखो जो सीपीयू है उसने क्या जनरेट किया, Logical Address जनरेट किया। और अपना जो मेमोरी है, जो जहाँ पे जो प्रोसेस रखी हुई है वो कहाँ पे रखी हुई है, Physical Address पे। तो Logical Address की Physical Address में मैपिंग करनी इसलिए जरूरी हो जाती है। और ये जो Logical Address है वो कौन समझता है, वो ये सेकेंडरी मेमोरी समझती है। लेकिन तो देखो अगर ये सीपीयू है, यहाँ पे क्या है, ये सीपीयू है, इसने एड्रेस जनरेट किया Logical Address, Logical Address क्या जनरेट किया, फॉर एग्जाम्पल 346। तो क्या होगा, ये एड्रेस कहाँ पे जाएगा, इस मेमोरी एम एम, इस एमएमयू के पास में जाएगा। इस एमएमयू में क्या है, एक बेस रजिस्टर है, या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं, रीलोकेशन रजिस्टर होता है। उसमें क्या होगा, ये एड्रेस जाके किसके साथ में प्लस होगा, देखो बेस रजिस्टर की मान लो वैल्यू अब हमने दी कि इस बेस रजिस्टर की वैल्यू है 1000, तो क्या होगा, ये जो एड्रेस है इस बेस रजिस्टर की वैल्यू के साथ में ऐड होके क्या जनरेट करेगा, Physical Address जनरेट करेगा। और ये Physical Address कौन समझ पा रहा है, मेमोरी। तो Physical Address क्या हो जाएगा, Logical Address, और ये जो है बेस रजिस्टर की वैल्यू को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, 1346। ये 1346 क्या हो गया, ये हो गया है आपका मेमोरी को समझने वाला एड्रेस, यानी कि Physical Address हो गया। तो इस तरह से क्या होता है, ये जो, तो इस तरह से क्या होता है, जो एमएमयू होता है ना, वो Logical Address को Physical Address के अंदर कन्वर्ट करती है।
तो देखो अब हम इसे ना एड्रेस ट्रांसलेशन को ना और डिटेल में समझते हैं। तो जो सीपीयू जो एड्रेस जनरेट करता है ना वो कौन सा होता है, Logical Address होता है। और जो ये Logical Address है ना वो किसके करस्पॉन्डिंग जनरेट होता है, वो सेकेंडरी मेमोरी के करस्पॉन्डिंग जनरेट होता है। लेकिन जो सीपीयू है सिर्फ और सिर्फ किसमें इंटरेस्टेड होता है, मेन मेमोरी में इंटरेस्टेड होता है। और जो मेन मेमोरी होती है वो इस Logical Address को नहीं समझ पाती। वो कौन सा एड्रेस होता है मेन मेमोरी का, Physical Address होता है। तो क्या होता है, इसीलिए जो सीपीयू जनरेटेड Logical Address है ना उसको जो Physical Address होता है उसमें कन्वर्ट करना जरूरी होता है ताकि ये मेमोरी की मैपिंग हो पाए। तो देखो एड्रेस ट्रांसलेशन कैसे होगा, सीपीयू ने जनरेट किया Logical Address और यहाँ पे क्या है देखो लिमिट रजिस्टर है। लिमिट रजिस्टर क्यों लगा है, फॉर सिक्योरिटी पर्पस में लगा है। फॉर एग्जाम्पल लिमिट रजिस्टर की वैल्यू होती है हंड्रेड और सीपीयू ने जनरेट किया फॉर एग्जाम्पल एड्रेस वन ट्वेंटी टू, तो यहाँ पे लिमिट रजिस्टर की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो से लेकर के नाइन्टी नाइन की, ठीक है, जीरो से लेकर नाइन्टी नाइन की इसकी वैल्यू हो गई। और यहाँ पे सीपीयू ने जनरेट किया वन ट्वेंटी टू, तो यहाँ पे ये चेक करेगा कि क्या जो सीपीयू ने जनरेट किया है क्या वो लेस देन है क्या इस लिमिट रजिस्टर से। तो यहाँ पे क्या हो गया, वन ट्वेंटी टू लेस देन नहीं है, तो यहाँ पे क्या चला हो जाएगा, ये एक ट्रैप में चला जाएगा, ठीक है, ये आगे ही नहीं बढ़ेगा। लेकिन अब अगर सीपीयू ने जनरेट किया नाइन्टी, Logical Address क्या जनरेट किया नाइन्टी, तो यहाँ पे इसने चेक किया क्या लेस देन है क्या नाइन्टी नाइन से, तो क्या हुआ यहाँ पे यस हुआ। यस होने के बाद में क्या होगा, जो रिलोकेशन रजिस्टर में है यानी कि एड्रेस ऑफ बेस रजिस्टर की वैल्यू को क्या करेंगे, इस नाइन्टी के साथ में ऐड कर देंगे, तो फिर क्या बन जाएगा, Physical Address बन जाएगा। सपोज बेस एड्रेस की वैल्यू थी हंड्रेड, तो क्या करेंगे नाइन्टी प्लस हंड्रेड करेंगे तो क्या आ गया Physical Address वन नाइन्टी आ गया। और इस मेन मेमोरी में जो वन नाइन्टी एड्रेस होगा वहां पे इसकी मैपिंग हो जाएगी। तो देखो Logical Address क्या था नाइन्टी और Physical Address क्या बना वन नाइन्टी। तो इस तरह से ये एड्रेस ट्रांसलेशन होता है।